हेलो स्टूडेंट्स, हमारा आगे दसवां प्रश्न है कि दर्शाइए कि A one, A two, A three, A N से एक AP बनती है। यदि An नीचे दिए अनुसार परिभाषित है तो An बराबर तीन प्लस चार एन और An बराबर नौ माइनस पाँच एन। साथ ही प्रत्येक स्थिति में प्रथम पंद्रह पदों का योग भी ज्ञात कीजिए। इसमें हमें दो चीज़ें बतानी है। एक तो ये बताना है कि ये AP है या नहीं है, तो इसके लिए हमें A one, A two, A three, A four के मान निकालने होंगे और उनका अंतर निकालेंगे। अगर अंतर समान आएगा तो वो एक AP हो जाएगी। साथ में पंद्रह पदों का हमें इसमें योगफल भी ज्ञात करना है। पहला प्रश्न है कि An बराबर तीन प्लस चार एन, तो इसमें जब हम एन का मान एक दो तीन चार रखेंगे तो इसकी पहला दूसरा तीसरा पद ज्ञात हो जाएगा। तो हम इसमें तीन पद इसके ज्ञात कर लेते हैं। जब एन बराबर एक होगा तो ये बन जाएगा A one, A one बराबर हो जाएगा तीन प्लस चार गुणा एक, इन दोनों एन का मान हम एक रख देंगे तो तीन प्लस चार गुणा एक चार, तो ये A1 का मान हो गया सात। एन बराबर दो रखेंगे तो आ जाएगा A2, तो तीन प्लस चार गुणा दो, एन की जगह पर दो आ गया, तो तीन प्लस चार गुणा दो आठ, आठ और तीन ग्यारह। एन बराबर तीन रखेंगे तो A3 तीन प्लस चार गुणा तीन, अब की बार एन का मान तीन हो गया, तो तीन प्लस चार तीन बारह, बारह और तीन हो गया पंद्रह। तो इस प्रकार आगे भी और पद ज्ञात हो जाएंगे। तो अब जो हमने तीन पद निकाले हैं इन तीनों का हम अंतर निकालते हैं। A two minus A one, इसका मान हो गया ग्यारह माइनस सात बराबर चार, और A three minus A two पंद्रह माइनस ग्यारह ये भी हो गया चार, और बाकियों का अंतर जो होगा वो इसी तरह समान ही आएगा। तो जब इनका सारा अंतर का मान समान आ गया तो यहाँ पर d बराबर A two minus A one बराबर A three minus A two, ये मान बराबर आया चार, इसलिए दिया गया अनुक्रम जो है वो एक AP है। अतः दिया गया अनुक्रम एक AP है। अब हम इसके पंद्रह पदों का जोड़ ज्ञात करते हैं। तो हमारे पास ए का मान तो A1 का मान है वही ए का हो गया सात, डी का मान चार आ गया, एन का मान पंद्रह, क्योंकि हमें पंद्रह पदों का जोड़ करना है। तो एस पंद्रह बराबर हो जाएगा पंद्रह बटे दो, दो गुणा ए, ए का मान सात है, एन का मान पंद्रह, तो पंद्रह माइनस एक और डी का मान चार। पंद्रह बटे दो, दो का भाग नहीं जाएगा, दो गुणा सात चौदह, पंद्रह में घटाएं एक तो हो जाएगा चौदह, और चौदह चौके छियानवे।
पंद्रह बटे दो गुणा छियानवे और चौदह बन जाएगा एक सौ दस। चौदह चौके छप्पन हो जाएंगे तो छप्पन और चौदह बन जाएगा सत्तर, सत्तर दो से कट जाएगा तो यहाँ पर आ जाएगा पैंतीस, और पैंतीस का जब हम गुणा कर देंगे पंद्रह से तो ये बन जाएगा पाँच सौ पच्चीस। तो इस प्रकार से इस AP के पंद्रह पदों का योग जो है वो पाँच सौ पच्चीस है। सेकंड प्रश्न है कि ए एन बराबर नौ माइनस पाँच एन, तो इसमें भी हम एन के मान रखते हैं। जब एन बराबर एक होगा तो ए वन का मान बनेगा नौ माइनस पाँच गुणा एक, यानी कि नौ माइनस पाँच हो जाएगा चार। एन का मान दो रखेंगे तो दूसरा पद ज्ञात हो जाएगा ए टू बराबर नौ माइनस पाँच गुणा दो, यानी नौ माइनस दस, तो बच गया माइनस का एक। और एन का मान तीन रखेंगे तो ए थ्री बराबर नौ माइनस पाँच गुणा तीन, यानी कि नौ माइनस पंद्रह हो जाएगा माइनस का छः। और बाकियों के लिए इसी प्रकार से। तो अब हम इनका अंतर निकालते हैं, तो A two minus A one का मान हो जाएगा माइनस एक माइनस चार, तो ये हो गया माइनस पाँच। और A three minus A two निकालें तो माइनस छः माइनस माइनस एक, माइनस माइनस हो जाएगा प्लस का एक, छः में माइनस छः में घटाएंगे प्लस एक तो बच जाएगा माइनस का पाँच। अब यहाँ पर देखो कि A two minus A one का मान ए वन के बराबर है, A two minus A one बराबर जो है वो A three minus A two के बराबर आ गया और ये आ गया माइनस पाँच। तो डी का मान तो हो गया हमारे पास में माइनस पाँच। अभी अंतर समान आ गया, अतः दिया गया अनुक्रम एक AP है। तो अब हम इन पंद्रह पदों का इसके लिए भी, अब हमारे पास में जो ए वन का मान है वो तो है चार, यानी कि ए का मान तो हो गया हमारे पास में चार, और डी का मान जो है वो इनका सेम अंतर आ जाएगा माइनस पाँच। एन का मान पंद्रह, क्योंकि पंद्रह पद जोड़ने हैं, तो एस पंद्रह बराबर हो जाएगा पंद्रह बटा दो, दो गुणा चार प्लस पंद्रह माइनस एक गुणा माइनस पाँच। पंद्रह बटे दो का पंद्रह बटा दो ही रहेगा, चार गुणा दो हो गया आठ, पंद्रह में घटाएं एक तो बचेगा चौदह, तो ये चौदह गुणा माइनस पाँच, पंद्रह बटे दो गुणा में आ जाएगा आठ, और चौदह का जब गुणा करेंगे हम माइनस पाँच से तो ये बन जाएगा माइनस सत्तर।
माइनस सत्तर में से घटा देंगे हम प्लस का आठ तो बचेगा माइनस बासठ, और बासठ जो है वो दो से कट जाएगा तो आ जाएगा इकतीस। अब हम पंद्रह और माइनस पंद्रह और माइनस इकतीस का गुणा कर लेंगे तो ये गुना बन जाएगा हमारा माइनस चार सौ पैंसठ, पंद्रह एकम पंद्रह, पैंतालीस और एक छियालीस। तो इस प्रकार से ये इसके पंद्रह पदों का योगफल भी ज्ञात हो गया।